भारतीय अर्थव्यवस्था में आई सुस्ती को लेकर मोदी सरकार को एक के बाद एक अलर्ट मिल रहे हैं, लेकिन सरकार धीरे धीरे कदम बढ़ा रही है, जिसके चलते हालात और खराब होते जा रहे हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भी जल्द और बड़े कदम उठाने को कहा था, तो वहीं अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी इकोनॉमिक स्लो डाउन पर भारत को चेताया है। देश की अर्थव्यवस्था को कैसे मिलेगी रफ्तार, महंगाई कब होगी कम और कैसे हर हाथ को मिलेगा रोजगार, ये तीन सवाल विपक्ष से लेकर आम जनता ने सरकार से पूछे हैं, जिसका एक ही जवाब है कि काम किया जा रहा है और हालात में होगा सुधार। मगर सरकार के ये धीरे धीरे उठाए जा रहे कदम सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं, क्योंकि आर्थिक हालात और बदतर होते जा रहे हैं, जिसे लेकर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी मोदी सरकार को चेताया है। जी हां, सुस्ती के दौर से गुजर रही अर्थव्यवस्था को फिर से पटरी पर लाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष I am F ने भारत को जल्द से जल्द बड़े कदम उठाने के लिए कहा है। I am F का कहना है कि भारतीय अर्थव्यवस्था ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने वाली अर्थव्यवस्था में से एक है, इसलिए भारत को तेजी से कदम उठाने होंगे। I am F ने अपनी सालाना समीक्षा में बताया कि खपत और निवेश में गिरावट, टैक्स राजस्व में कमी से भारत के आर्थिक ग्रोथ को धक्का लगा है। I am F की एशिया पैसिफिक हेड रानिल सालगाडो का कहना है कि लाखों को गरीबी से बाहर लाने के बाद भारत अब आर्थिक सुस्ती के बीच है। मौजूदा स्लोडाउन को दूर करने और फिर से आर्थिक ग्रोथ को रफ्तार देने के लिए भारत को फौरन नीतिगत उपायों की आवश्यकता है। हालांकि सरकार के पास डेवलपमेंट पर खर्च के जरिए बढ़ावा देने के लिए सीमित विकल्प हैं। वहीं I am F के चीफ इकोनॉमिस्ट गीता गोपीनाथ ने कहा कि वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के दिसंबर और मार्च तिमाही में भी आर्थिक ग्रोथ कमजोर बनी रहेगी। गोपीनाथ ने कहा कि पहले हमें मौजूदा वित्त वर्ष की बाकी दो तिमाहियों में तेजी की उम्मीद थी, लेकिन अब रिकवरी मुश्किल होती नजर आ रही है। उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात को देखते हुए हमें पुराने अनुमान बदलने पड़े हैं। I am F बीस जनवरी दो हज़ार बीस को भारत के आर्थिक ग्रोथ के आउटलुक पर एक रिपोर्ट जारी करेगा, जिसमें भारत के आर्थिक हालात बयां किए जाएंगे। लेकिन I am F की जल्द सुधार की सलाह को भारत सरकार मानती है या हालात ऐसे ही बरकरार रहते हैं, ये देखना होगा। dblive की रिपोर्ट।